नियूस 24 के इस खास शो मन्थन उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से आपका स्वागत है मैं हूं मानक गुपता एक एकर के सारी हस्तियां आ रही हैं उत्तर प्रदेश चुनाव से जुड़ी हुई इसी मंच पर और उसी कड़ी में अब जो शक्स मेरे साथ मौझूद हैं उन्हें डलित यूथ आईकॉन कहा जाता है चंदर शेखर आजाद रावन इन्हें डलित यूथ आईकॉन तो कहा ही जाता है और इनको ऐसे भी डिस्क्राइब किया जाता है कि ये उत्तर प्रदेश में आब दूसरे नंबर के दलित नेता बन गए हैं मायवती के बाद ये परिचे कैसा लगता है आपको एक दलित यूथ आईकॉन और दूसरा दलितों के दूसरे सबसे बड़े नेता उत्तर प्रदेश में मायवती के बाद तो अगर गरीब यूथ आईकन कह देते तो भी चल जाता है दलित दलित अब आप से तो अमीद नहीं कर रहा था कि आपकी पहुँच नहीं है या आपकी अपील या फॉलोइंग नहीं है एक बार और गरीब यूथ आईकन कह दो चल जाता है हर गरीब खुद में चंशेकर को देखता है उसे लगता है कि यह चंशेकर है जो अपने हके लिए लड़ना चाहता है वो अपने आपको चंशेकर मानता है तो वो गलीब किसी भी वरका मुझे लगता है कि वो चंशेकर अपने आपको मान सकता है और रही दूसरे नंबर के नेता की तो नेता तो बनना नहीं चाहते हैं मानक साब बनना तो चाहते हैं कारेकरता उनके हमदर्द उनके दुख सुख के साथ ही क्योंकि नेता तो धोका देते हैं आतक का रिकॉल उठा के देख लो ट्रैक 90% लोग राजनीती में इस चमक धमक के साथ आ रही हैं सोचके की पैसा मिल जाएगा, पावर मिल जाएगी, पद मिल जाएगा, गाड़ी हो जाएगी, बंगला हो जाएगा, फार्म हाउस बन जाएगा और हम परिवर्तन की सोच को लेके आएं कि जिनका बनना तो उनको बन गया, जिनका नहीं बनना उनका क्या होगा जो चुनाओ के समय जिन पर बहुत बड़ी बड़े दावे और दोशना बत्र होते हैं कभी चुनाओ के बाद तो कभी पूछता नहीं, ना कोई सवाल करता, ना कोई जवाब देता और कहो तो कह देते हैं उसलों सरकार के लोग की जमूले हैं हमने तो मजाग किया था जनता से तो अब वो मजाग हतम होना चाहिए यही अपनी पहचान है अब जनता के इतकी बात हो मुद्दो की बात हो किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं आप राजनीतिक लोगों की तरफ ने क्योंकि मैंने दूसरे नमबर का नेता कहा तो कहीं पहले नमबर की नेता की तरफ तो आपका इशारा नहीं था नहीं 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 उनके पास कुछ है नहीं दो साल जो जो सरकार में उनके लिए क्या कह तो जो सरकार में उनके लिए कह रहा हू जो बहुत बड़े-बड़े वादे करते हैं मैंने यहां से एरिपोर्ट से आदक देखा तमाम पोस्टर, बैनर ये एक नंबर, दो नंबर और सच देखो तो कहा हैं एक नंबर, दो नंबर बेरोजगारी में एक नंबर बरश्टाचार में एक नंबर NCRB का डाटा कहता है एक नंबर है दलिद उत्पिडन में, महिला उत्पिडन में अपराद में तो मुक्य मंतरी चाह कितनी ताली बजा दें सच तो ये है कि ताली गरीबों की खाली है तो आप दूसरे नंबर के दलिद नेता नहीं है क्या उत्तर प्रदेश के इंट्रिव्यू किये, मैं हर बार बहन जी से बहन जी पर आपसे सवाल पूछता हूँ मैं समझ नहीं, कैसा रिष्टा है? दोस्ती है, दुश्मनी है खटा मीठा दोनों है या फिर इस रिष्टे का परवान चड़ना अभी बागी है तो ही, वो मानती नहीं रिष्टा और हम समाजी ग्रूप से मानते हैं वह इतना रिष्टा है और क्या कहीं बताइए उन्होंने सीरे से नकार दिया है क्या करें? अपना काम करें हैं, वो अपनी पर्टी चला रही है अपनी विचारदार चला रही है संबीलन कर रहे हम अपना कर रहे है और मुझे लगता है कि एक जो बहुत ज़रूरी बात मानक भाई वो मुझे क्या मानती हैं क्या नहीं मानती रिस्ता क्या इस से उत्तर प्रदेश का कुछ बलानी होने वाला वो यह कहती हैं मतलब वो उन्होंने डिरेक्टली नहीं कहा उनकी पार्टी के निता कहते हैं कि आप बहुजन के दलितों के वोट काटने के लिए इस चुनाव में उतरने वाले हैं स्वागत उनको पता न काट लेंगे हमने तो पहल की हिएकि रोको बचा लो उत्रप्रदेश लेकिन बचाना नहीं चाहते हूं जाके मैं आपको सीदी तोर पर बताओं मैं रहू ना रहूं मेरे जैसे 1000 लोग आजाएं उंके जैसे 1000 लोग आ जाएं उत्तरपरदेश सलामत रह हर व्यक्ति अपने लिए लड़ेगा और अपने अधिकारों को फ्राप्त करेगा मुझे ऐसा लगता है कि हमें आप तो एक सम्मानित पत्रकार हैं और आपके चैनल को बहुत लोग देखते हैं इससे आगे वड़के आज हमें बात करने चाहिए कि हम पर मुद्दे क्या रहें क्या चुनाओं के बीच वोट जाके वोट मांगना है राजनीती तो मैं समझता हूं कि समाज को प्रदेश के लोगों को तयार करना भी राजनीती होती है कि सरकार किसी क्यों विपक्स जंता बनी रहे और अपने अधिकार चीन लें सिर्फ बीजेपी को हराने के लिए जाएंगे शुर वोट दिजी इसको वोट दिजी अरे आप खुद को जितने के लिए जाएंगे आजास्माजबाटि को टाकत मे लाएंगे आप लड़ेंगे ना चुनाओं बिल्कुल लड़ेंगे औरे आप पार्टी प scientists का माहां पन ग लोग दोस्ट ना करेगा सारी चीजे साथ विकल्ब खुले हैं अगर किसी से गटबंदन हो गया तो कम सीटों पर भी लड़ लेंगे नहीं हुआ तो सारी सीटों पर भी लड़ लेंगे इस से बुरा तो नहीं देखा कि बोलने की आजादी नहीं है हमने देव भी देखा मीडिया बोलती है तो उन पर चाप में पर पढ़ जाते हैं और कहते हैं लोग तंत्र है कहां का लोग तंत्र है आप कौन सी सीट से लड़ने वाले हैं चुनाव सोचा है कुछ चहां पार्टी के दे हम तो नुसासित वर्कर आप पार्टी आपकी है आपको इस बताना है चंद्रprofits राजात को ही खुद बताना है कि चंद्रुआधा आजाद कहां से चुनाव लड़ेंगे और आप कह रहे हैं पार्टी बताएंगे लोग नहीं है उसमें कही न कहीं से दारी बनानी है और अब उत्तर प्रदेश की जंता के बारे हम सोचना जो आप देखिए आप खुद को कांशी राम का चेला बताते हैं ना बताता हूं नहीं हूं साबित कर दो नहीं हूं आप बता तो कोई कभी ने वो तो बैन जी तो कहती हैं कि कांशी राम की पार्टी तो बहुजान समाज पार्टी है राजनीतिक विरासत उनके पास है सिध्धांतिक विरासत मेरे पास है मैंने तो एक सिध्धांत नहीं छोड़ा क्यों उन्होंने अपने सिध्धांत सारे सब दरकिनार कर दिये क्या अब जो उनके पास है आप सिद्धान्द के रूप में अगर हाती से गणेश बनता है न तो हाती की अत्या होती है आप पढ़ ले न और मैंने पढ़ा हुआ हाती से गणेश बनने की परक्रिया में हाती की अत्या होती है बिना हाती की अत्या गणेश नहीं बनता है आप चाहे तो बढ़ ले ना मेरा पड़ावा है तो बाकी मैं अपनी बाते रखता रहता है कौन से ऐसे मूले हैं कांची राम के जो बहन मायवती ने छोड़ दिये त्याग दिये तिलांजली दे दी त्याग कर दिया क्यों आप इतने नाराज है बहन सा मूले है बताईए ये बताईए मेरे आपके कहने से कोई बदल जाएगा क्या आईए हम अपनी बात करते हैं उत्तर पर देख चोड़िये वो बदले ना बदले अगर आप रिटारमेंट का टाइम हो गया है अब आप आईए ना वो तो बितावा कल आप आने वाले कल पर बात करेंए दली तो वह क्या होने वाला देश तो आप क्यों नहीं करते बहन जी से क्यों नहीं कहते कि अब आप रिटायर हो जाईए बाप का टाइम हो गया और मुझे आने दीजे ये देखें ना आपके पोस्टर लगा हर पार्टी के नेता का देखिए बीजेबी से योगी जी है समाजवाई से अकलेज जी है और बसपा से सती से मितरा जी है पताए आपके है मायवती जी का पोस्टर कहा है अब उनसे वो खुदी नहीं है अब तो उन्होंने देदी है मितरा जी को कि मितरा जी चलाएं जैसे चलानी है तो मितरा जी से आपके हाँ जो है वो जैबीम हो जाती है जब आपके मंच पे मिलता किसी और मंच पे हो जाती है सवाल यह है कि Numeralis इस आजादी में भी 70 साल से गटर में उतर रहे हैं और मर रहे हैं हर साल लाकों की संख्या में मरते हैं कोई नहीं पुछता बीना सुईदाओ के बिना जो इकभिमेंट से उनके बगएर उतरते हैं और मैनत करते हैं फिर भी दलीत कहलाते हैं कुछ लोग जो सोच से दलीत हैं उने पर चर्चा नहीं होती है हम पर हम इसलिए दलीत हैं कल से तो देख रहा हूं मुख्यमंतरी पर चर्चा और दलीत मुख्यमंतरी बन गया रहे क्या चार हाथ वाला है क्या छे पैर वाला है इंसान ही तो है दली तो इस सिस्टम ने बना रखा है अच्छा होके मैं ये मान के चलता हूँ कि जिस बीजेपी की सरकार ने आपको एनेसे लगा कर जेल भेजा था साल भर के लिए आप उसके साथ तो नहीं जाएंगे चुनाव में बिलकुल नहीं जाएंगा कभी भी मरते दम तक क्योंकि राजनीती संभावनाओं का खेल है जब पुराने कटर दुश्मन भी दोस्त बन जाते हैं बहन जी और अकिलेज भी साथ हा सकते हैं अचा ओके बीजेपी के साथ कभी नहीं जाएंगे आज इस्टेटमेंट दे रहे हैं आपके एक बार वो कर देना वाल तो कर नहीं रहें पहले बता रहें जब तो जिंदा हैं तब तो नहीं करेंगे ठीक है बैंजी के साथ हो सकता है दो जार बाइस के बाद वो सारी पर्टी दरुआ जा समाज पर्टी में आप देख लेना हाला तो अभी भी ऐसे हैं आप देख लीजेगा पर जब लडाई एकी है भाज़नों की है दलितों की है तो फिर साथ तो आ सकते हैं ना अगर बेंजी फोन करें उनसे कह रहा हूं कि वह अगर बेंजी फोन करें रावन चंदर शेखर जो भी वो बुलाती है आपको कभी मुलाकात हुई है आप बताते रही है आगे बढ़ी है आगे बढ़ी है कहें कि आज आओ मिलना है आओ चाय पीते हैं तो जाएंगे और नहीं जाएंगे जाएंगे ना बुलाएंगी चला जाओंगा लेकिन एक सत्य है कि आजास समाज पार्टी को ही चलाओंगा उसी का वरकरबन करेंगा बुलाएं कुछ भी करें उसे गटबंदन नहीं करेंगे चाय पीने जाएंगे तो आप उनको यही कहेंगे आप के बैसे कहेंगे उनका एक एक नहीं चलाओंगा बिपक्स के लोग बी सुनते है सब लोग सुनते हैं और कह रहे हैं कि अगर वो जिद चोड़े तो परदान मंतरी बनाएंगे अब आजार समाज पार्टी से बनाएंगे पूछ लेता हूँ और क्लियरली बोलिये गा इमानदारी से देखिए अब चुनाव नजदीक आ गया है अब इन सवालों से बचने का कोई फाइदा नहीं है सिधे सिधे बताइए उत्तर परदेश में जो बहुजन है जो दलित है वो कितना प्रतिशत आपके साथ कितना प्रतिशत बेहिंच जी के साथ देखिए ये तो आपके पास सर्वे आप लोगों ने करा आप मैंने करवा आपको होगए कि भई चंसे कर आपका क्या नतीजा है बता देजा है हमारे एक सर्वेर यही बैठे में जिन्होंने करा है 17% वो कह रहे हैं कि अभी वोट आ रहा है आपको हाँ पूरे उत्तरपर देखिए 17% वो कह रहे हैं मैं उस दिन से लगा हूं पूरे जिस ओवरन जो भवजम समाज का वोट हो 17% वो कह रहे है आपको अब उनका मैंने करवा है नहीं आर उनका आप करवा लो या उनका मिस्रा जी बता सकते हैं मैं आपको क्या कह रहा हूं वोट बचा कहा है दलित हिंदु नहीं है और बीजेपी चुनाओं से पहले बताती है दलित की जाती है उसे जाती सटुल काट दिया है करको नहीं अपने आपको हिंदु नहीं कहते हैं नहीं नहीं हूं बिल्कुल साप्तु साथ बीड़ित रहे हुए अप बतार है पंजा पर लकुल दसीन बना है हम यह थो रहे हैं हम विजिनू नहीं नहीं है सदियों से अधिकारों से बंचित रहें चाहते तो बाबा साब दूसरा देश बना देते पुजा पाट करते हैं लेकिन लड़े और इसी में रहा कहा कि इसी को सुधारेंगे और नहीं सुधार पाए तो बोध दुर्म करेंड किया आप पुजा पाट करते हैं मैं तो यह कहता हूँ कि भगवान अगर इतना कमजोर हो गया कि उनको ऐसे भक्तों की जुरत पढ़ रहे हैं जो राम नाम पे एत्या करवाते हैं तो मैं तो नहीं मानता हूँ जो जिसने स्वष्टी मनाई जिसकी चर्चा होती है कि सब कुछ उनके आँ चल रहा हो इतना कमजोर हो कि इनकी जुरत पुड़े जो कहते हैं कि हम घर बना रहे हैं आपने कभी भगवान में विश्वास नहीं किया या फिर कभी विश्वास उड़ गया बाद में ऐसा जान लिया पढ़ लिया उर्थिंट छोड़ दिये लेकिन सारा का सारा दलित तो चला गया बीजेपी के साथ देखिए हमारे हां हम हिंदू है और बाकी वजों से भी हमारे यां घर पर रविदाश जी को मानते सद्गूर रविदाश जी महारा और वो उन्होंने का मन चंग जान रहा हूं वो दिन गए अब हमारी राइंतिक हैसित बनी है लोगों में सीमबी बनाना पड़ रहा है और लोगों को हमें जो है न हमारी बात भी करनी पड़ रही है तो योगी जी को कल से देख रहा हूं नहीं ट्यूटर पर लगे हुए हैं और बखारे हैं कि वावस आ तो विकल्ब खुला है तो यह दिन आपको उन्होंने फोन किया कि बुला रहे हैं तो और दिन बताना फिर देखें सोचेंगे मेरे थू क्यों जाएंगे वो तो डिरेक्ली फोन करेंगे आपको उतर प्रदेश में आपका जनाधार बढ़ रहा है भाई इसमें कोई शक कहा ह अगर मैं आप से पूछना चाहता हूं कि अगर नियत नहीं है सरकार के बनाने के बाद काम करने की तो क्या उतर प्रदेश का भला हो जाएगा क्या है जो करोना में जो हाल हुए कि आज भी अस्पिताल नहीं है इसका भला हो जाएगा आप मेरी जीवन का किस्सा सुन लीजे मैं अपने पिताजी को लेके एमस गया दिली मेरे पिताजी प्रेम्रे स्कूल का एड़ मास्टर थे और उनको बैड नहीं मिला तीन दिन पढ़ा रहा मैं वहां उस दिन मैंने तै कि गरीबों की कोई खैसियत नहीं है अब यह सेकिंड वेव में नहीं नहीं 2011 10 में तब मैंन प्रेविट होस्पिटल में तो जा नहीं सकता है इसको सुधारना पड़ेगा सरकारी में सुधाय देनी पड़ेगी सरकारी स्कूल में सुधाय देनी पड़ेगी मैं कह रहा हूं कि सबको उसर मिलना चाहिए ना मिल नहीं रहा है अच्छा अखिलेश के नाम पर मैंने एक ए बोलने में पॉज आगे आपके नहीं मैं अपनी तस्वीर भी देखता रहता हूँ ना अपनी हैसियत को नापता रहता हूँ कि कैसा दिख रहा हूँ तो एक बार मुच्छों पर ताफ देखे दिखा दीजे एक बार अपने उन फैंस के लिए जो आपके यूथ में फॉलॉइंग है ना वो मेरे काम से मुझे प्यार करते हैं मुच्छों से नहीं करते हैं वो जानते हैं कि ये वेक्ति वो सक्स है जो पिकेगा नहीं जो टूटेगा नहीं cbid income tax की वज़े से अपने सिद्धान्तों से नहीं भटकेगा आठा लूँ सूरज पच्चिम से जो निकल सकता चंच्छ करने के परिवर्तन के लिए हैं कि हजारों साल के बाद आज भी अगर इस देश में ब्रावरी के अधिकार नहीं मिल रहे हैं समानता की बात नहीं हो रही है तो होना चेठेकेदारी पर जो है आज भी जो सफाई करमचारी मर रहा है उसकी डीवन पर बात होनी चाहिए अच्छ पर यह नहीं है कि आज मैं पर्टियों के बारे में अपने रिष्टे बताने के लिए हैं क्यों आया है मेरे बाद को बहुत काम है माहिकवज आप जानते है ना चुनाओ का मंच है तो उनके नेताओं से आप मेरा नाम ले लेकर पूछना मैं देखता हूँ आने वाले कुछ कि चंशेकर के बारे में क्या विचार है तब मैं समझाँगा कि आप सबसे बराबर की बात करते हैं सबसे उसी तरह पूछते हैं जिस तरह मुझसे पूछ रहे हैं देखिए मैं साफ तो रुपे कर रहा है यह आपका हक है सवाल पूछना मेरा हक है आप यह कह सकते हैं कि नोजवानों के बविस्से के साथ खिलवाड के बीस जार पद खागे कल का दिन मुख्यमंत्र जी पर बाइस थारिक के बाद 15 जिन का समय मांगा ता फिर उत्रूंगा लखनों में और इस बार ऐसा अंदोलन करूंगा कि मुख्यमंत्र जी चैन तो सो नहीं पाएंगे अपने जमाद के हकों के लिए कोई समझोता नहीं है और यही राजनीती है दो तीन बड़े-बड़े मुद्दे जिन पर आप चुनाव लड़ने जा रहे हैं सबसे ज़्यादा जरूरी है महिला सुरक्षा महिलाओ की बात महिलाओ को नकारा नहीं जा सकता उनकी इस्सेदारी को नकारा नहीं जा सकता नोजवानों के लिए रोजगार और यह भरष्टाचार की राजनीती इसका खतम होना चाहिए जिस राजनीती में कितने लोग भरष्टाचार की भेट चरते हैं पूल बन गया ग तो यह बरस्टाचार खतम हो और सुद्ध राजनीती हो कि जिसमें जनता के हिदों के लिए काम हो विफक्स और जो एपक्स साथ बैटके स्टै कर लेंगे उत्तर प्रदेश का रस्ता विकास का रस्ता कहां से होके जाएगा एजुकेशन पर बात करेंगे जिस तरह से एजुकेशन को दबाया जा रहा है और जिस तरह से प्रैविट सेक्टर करके सब जिरो किया जा रहा है आप यह तो देखिए और इम्पोडेंट बात बता रहा हूं अपने देश की चिंता सबको है कि तो बिसपित हजार करोड के लोन माप हो रहे है 10 24-14 जार करोड के लोन माप हो रहे है किसान का दस-जार का लोन होगा तो उस पे उसे जेल भेच दे जाएगा, अगर नहीं दे पाएगा मैं दूर पर अगर लॉन होगा तो उसको जेल भेज़ देंगे गैर बराबरी कहा है अभी जितने भी जो है आप से के सारा सिस्टम प्राइवेट को दे दिया है गरीब की हैसे थे आप मुझे बता दो कि एक गरीब जो है अपने जीवन में कुछ अच्छा कर जाए स्वागत है अपने देश के लिए लड़ना अगर देश द्रो है तो स्वागत है और बीजेपी देश नहीं है भाई ये भी समझना पड़ेगा बीजेपी ने तो जितना देश को वेच दिया है निजी गण के खिलाब बड़ा अंदोलना आप देख लेना हर जाध धरम के लोग आते हैं कहते हैं हमारे बच्चे हम पढ़ा रहे हैं वो सरकारी नुकरी कहां करेंगे अच्छा राजनीती कैसी लग रही है चंदर शेकर आजाद जिसको देखो चेहरों पर मकोटे लगाए बैटा है मंच पर कुछ कहता है पिछे कुछ कहता है और अगर इतने अच्छे होते राजनीतिक लोग तो आज यह हैसित ना बनी होते हैं हम्म्हार जासे लोग जुरत क्या पढ़ी अच्छा बताईए इस्पेस बना न कि उनकी बात नहीं हो रही थी जिनके लिए हम बार-बार कह रह होती है नेता विएङपी हो करते हैं क्यों है क्यों जैत जंता के पैसे लोटने का सोटने की जोत की धरम संपर्दैक्टा के राजितिक अंत होगा और किसान बोड लगा मैंने एक इंपोटने ने बोलते हैं विजर लोग कि किसानों का सारा जो है कन्या मुक्तान कर दिया करते हैं हम आते हैं किन्या की खेती से मेरी मां का सुवब फोन आया घर की बात बता रहा हूँ कि वो पेड़ खड़े हैंना 90 पेड़े वो 46.000 अरुपए दे रहे हैं अबने का कि एक पेड़ एक भी नहीं हो रहा है तो कहा कि फीडबेक क्या जमीन से आ रहा है? ग्राउंड जीरो से क्या है? इस बार BJP को कितनी सीटे आने वाली? हाँ, कौन जीतरा है? मैं आजास समाज पार्टी का करे करता हूँ आजास समाज पार्टी के बारे में रोड जमीन से जान रहा हूँ BJP का क्या होगा? बिजेपी रहेगी ना आप तो अराने के लिए निकले हैं? हाँ हारेगी हारेगी और इतनी बुरी तरह हारेगी क्योंकि जितना नुकसान भारते जंतापर्टी ने उत्तर परदेश की जंता को दिया इतना किसी ने नहीं दिया, उनकी अजिए उनके एजबे में देस ही नहीं है और उनके एजबे में कोई नहीं, ना» दलीद है, ना पिछड़ा है, ना अगड़ा है, ना महला है है अगर होती, तो वह इनकी हत्याओं पर छुप न रहते हैं आप समय चला गया मैं देव परदेश की जंता को भी कहना चाहता हूं समय चला गया कि धरम और संपरदाई की राजनीती हावीतिया मुद्दो की राजनीती होगी रोजगार की राजनीती होगी मेला सवसक्तिक अंश्रक्षा की राजनीती होगी आप जो है एजुकेशन की रा आए और आपने सारे तीखे सवालों के बड़ी सास से बड़ी बहादूरी से जवाब दिये मैं शुब कामना ही देता हूँ आपको देने चाहिए मैं उत्तर प्रदेश की जनता के साथ हूँ जनता के पास जितने ज़्यादा विकल्प हो उतना अच्छा है उतर ये चुनाव में ताकि जनता को विकल्प मिले और आपको भी पता चले कि वाकई जो सोशल मीडिया पर मीडिया में आपको इतना दिखाया जाता है आप च्छाहे रहते हैं चुनाव में आपके साथ कितने लोग हैं आपको भी इस बात का पता चलेगा मैं आपकी सुभकावना का आदर साभार करता हूँ मैं आपसे ये भी कहा देखा हूँ कि नोजवान नहीं लोगों को मौका मिलना भी चाहिए पुरान लोगों तो देख चुके तभी तो उनकी सरकारे गई है अब नहीं लोगों को मौका मिलना चाहिए और जब कुछ अच्छा नहीं करेंगे तो फिर उनको बदल देना चाहिए तो हम अच्छा करेंगे और 2022 में उत्तरपरई से भाजबा का जाना तै युवा नेता, चंदरशेखर आजाद, रावन का एक बार तालियों से धन्यवाद कर दीजे तैंक यू, बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया, चंदरशेखर आजाद अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए यूस 24